ओम शांति। आज 16 जनवरी 2023 है। प्यारे बाबा ने हमारी झोली ज्ञान रत्नों से भरी है और यही ज्ञान रत्न हमें महादानी बन के हर एक आत्मा पर निछावर करने हैं और साथ ही साथ हमें निरंतर बाबा की याद में रहने का अभ्यास भी करना है। प्यारे बाबा ने आज हम बच्चों को वरदान दिया, एक रस और निरंतर खुशी की अनुभूति द्वारा नंबर वन लेने वाले अखुट खजाने से संपन्न भव। जब कोई झूले पर बैठता है तो झूले पर बैठने से ही एक आनंद और खुशी का अनुभव होता है। प्यारे बाबा ने हमें संगम युग पर खुशियों का झूला दिया है, अपने दिल तख्त का झूला दिया है। हर एक प्राप्ति संगम युग पर बाबा ने हम बच्चों को दी है। तो बाबा यही चाहते हैं कि ये खुशियों का झूला सदा रहे, निरंतर रहे, एक रस रहे। अगर झूले पे कोई बैठे और बीच में कोई अड़चन आ जाए, किसी बात पर रुक जाए, तो दोबारा उसे झूले को तेज़ करना पड़ता है। कभी ढीला हो जाएगा झूला, कभी फास्ट हो जाएगा, कभी रुक जाएगा। तो क्या हमारा संगम युगी जीवन कभी बहुत ज़्यादा खुशियों के झूले में उड़ता हुआ महसूस होता हो, कभी बिल्कुल रुक जाए? तो हमें अपनी चेकिंग करनी है। अगर हम नंबर वन में आना चाहते हैं तो हमें खुशी के झूले को एक रस और निरंतर बनाना होगा। इसके लिए कोई भी बात, अड़चने जो हमारे सामने आती हैं, उसमें हमें अटक नहीं जाना। अगर अटकेंगे तो हमारा झूला ढीला पड़ जाएगा और ढीला झूला बहुत देर तक हमको ऊंचाइयों तक नहीं ले जा सकता। हमने बाबा के जीवन के चरित्रों से भी यही जाना है कि चाहे कितने भी झमेले रहे, कितनी भी आफतें आई, कितने भी लोग एंटी हो गए, कितनी भी जिम्मेवारियां रहीं, लेकिन बाबा की स्थिति एक रस रही, एक शिव बाबा की याद में रही, सदा खुशी में रही। उनकी खुशी उनके चेहरे से दिखाई दी।
तो इसी प्रकार हमें इस संगम युग की विशेषता को याद रखना है कि प्यारे बाबा हमें मिले हैं और अगर अब भी हम परेशान रहेंगे, रुक जाएंगे, तो वो कौन सा समय होगा जब हम खुशियों में सदा और एक रस रह सकेंगे। ओम शांति।